Hello everyone, this is Nikhil, I am from CareerKick services. तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Punjab ayush counselling के रिगार्डिंग, बिकॉज इसका बड़ा बेसब्री से इंतजार था बहुत सारे स्टूडेंट्स को, और या बेसिकली जो लो रैंकर्स थे या जिनका लो स्कोरिंग था उन बच्चों के लिए एक पंजाब और एक यूपी स्टेट ऐसा है कि जहां पर एक उनको कहीं ना कहीं एक प्राइवेट कॉलेज मिलने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, मतलब उतना टफ नहीं होता है, उतना कॉम्पिटिटिव मतलब नहीं रहता है काउंसलिंग। रेस्ट ऑफ इट अगर बात की जाए कि पंजाब का काउंसलिंग कितना कॉम्पिटिटिव होता है, कॉम्पिटिटिव इन सेंस ऑफ इतना इजी नहीं रहता है कि बिल्कुल भी आपके जस्ट क्वालिफाई हो देन आपको कॉलेज मिल जाएगा। हाँ, वो कॉलेज मिलेगा देन जो दो जो उतना बढ़िया नहीं होगा, लेकिन हमको तो कॉलेज भी बढ़िया चाहिए, देन सारी चीज़ें वेल एंड गुड चाहिए और हमारे पास एक अच्छा सा कॉलेज हमको मिलना चाहिए हमारे मिनिमम स्कोरिंग पे, देन उसके लिए क्या ऑप्शन है, तो इस वीडियो में हम आपको अपडेट्स भी बताएंगे। तो फिलहाल इनका रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन हो चुका है, तो अगर आप चाहें तो पंजाब काउंसलिंग के लिए अगर आप सीक आउट कर रहे हैं तो अगर आप जस्ट क्वालिफाई हैं तो देन आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे B M S, B H M S या बी यू एम एस में से किसी भी कोर्स के रिगार्डिंग अगर आप यहाँ पे एडमिशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है G R A U P Punjab dot O R G, तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा। तो देन आप वेबसाइट पर जाकर रजिस्टर करो, अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करिए। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या है देन उस पर भी हम डिस्कशन कर लेंगे। फिलहाल अभी यही एक नोटिस आया है, इन फ्यूचर के लिए अभी कोई भी ऐसा अपडेट नहीं है कि ये शेड्यूलिंग है प्रॉपर वेल एंड गुड, तो अभी हो सकता है कोई और भी अपडेट आए। अगर आप आयुर्वेदा कॉलेज देखना चाह रहे हैं तो देन आप एकेडमिक सेक्शन में जाके यहाँ पे आयुर्वेदिक कॉलेजेस में क्लिक करिएगा, देन आपको आयुर्वेदिक कॉलेज की एक लिस्ट मिल जाएगी। कुछ कॉलेज यहाँ पे गवर्नमेंट भी हैं, कुछ प्राइवेट भी हैं। तो अगर हम टोटल नंबर ऑफ कॉलेज की बात करें तो 17 है भाई। देखो तो यूपी के टक्कर का तो कोई स्टेट नहीं है, है ना। कर्नाटका है, देन कर्नाटका में भी उतना नहीं है, देन यूपी में तो 36 कॉलेज है प्राइवेट गवर्नमेंट मिला के। तो आप बात को समझो। और यहाँ पे अगर हम बात करें कि कैसे अप्लाई किया जाता है तो देन पूरा का पूरा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस यहाँ पर दे रखा है कि कैसे अप्लाई करना है, क्या करना है। सबसे पहले ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग होगी, ठीक है। देन लॉगिन, एक लॉगिन रेफरेंस नंबर आपको रिसीव होगा और पासवर्ड रिसीव होगा, ठीक है। रेफरेंस नंबर और पासवर्ड डाल के आप फिर से री लॉगिन करिए, ठीक है। रेस्ट ऑफ इट जैसे ही आप री लॉगिन करेंगे तो उसके बाद आपको स्कैन डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, काउंसलिंग फीस पे करनी होगी और यहाँ पर चॉइस सेलेक्ट करेंगे, देन फाइनल प्रिंट ले लेंगे। अगर कुछ भी डाउट क्वेरीज आती है तो देन इस पर ऑफिशियल ईमेल और ये नंबर दे रखा है, आप इस पर कर भी सकते हैं अपनी क्वेरी। तो अब अगर हम बात करें कि इस पर कितनी काउंसलिंग फीस वगैरह पे करनी पड़ेगी, अब यहाँ पर ये देखिए कोई नोटिस दे रखा है, a new college Sant Sahara Ayurvedic college Bathinda is added in the choice list of provisional admission in BMS। तो मतलब कि एक यार कॉलेज आई थिंक और यहाँ पर बढ़ गया है, ठीक है, या हो सकता है कोई पुराना कॉलेज रहा होगा तो देन हो सकता है परमिशन वगैरह मिल गई हो। तो देखो ऑल इंडिया कोटे का हो या स्टेट कोटे का, दोनों के लिए पोर्टल ओपन हो चुके हैं। तो देन आप लोग यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। NEET का रोल नंबर और आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी, देन वहाँ से ऑटो एक्सेस पैनल होता है तो देन वहाँ से एक्सेस हो जाएगा। अब अगर हम बात करें यहाँ पे कि और क्या प्रोसेस है भाई और क्या कोई न्यू अपडेट है, तो देन नोटिफिकेशन वगैरह आपको यहाँ मिलते रहेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट आपको रेगुलर विजिट करनी होगी। अगर आप चाहें तो मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, तो उसमें अभी हम आपको जितना भी अपडेटेड कंटेंट होता है देन वो हम आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो देन आज का वीडियो यहीं तक, और इसी तरीके से काउंसलिंग के रिगार्डिंग, कॉलेज रिव्यू के रिगार्डिंग अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपको पंजाब में एडमिशन के लिए पेड काउंसलिंग सर्विसेज चाहिए, लो स्कोरिंग पे एक अच्छा कॉलेज, तो देन आप फिर भी ले सकते हैं। लेकिन ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है कि लो स्कोरिंग पे आपका जस्ट आप क्वालिफाई हो देन आपको एक गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। ऐसी कोई भी प्रक्रिया जेन्युइन और ऑथेंटिक नहीं हो सकती है, बिकॉज काउंसलिंग के बिहाफ पे ही सारी अलॉटमेंट आती है और गवर्नमेंट कॉलेजेस में उतनी काउंसलिंग सीट्स नहीं है कि ज़्यादा आसानी से प्लेस मतलब आपको अलॉटमेंट आ जाए। अब अगर हम बात करें यहाँ पर कि किस तरीके से इसको रजिस्टर करना है, सबसे पहले लॉगिन करिए, देन आपको यहाँ पर जाना है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में। फिर उसके बाद आपको आपसे कुछ पर्सनल डिटेल ली जाएंगी। तो ये जो मैनुअल ब्राउचर है इस पर पूरा का पूरा दे रखा है कि कैसे कैसे चॉइस फिलिंग करनी है, कैसे फॉर्म फिल करना है, कैसे आपके पास रेफरेंस नंबर आएगा। ईमेल आईडी और नंबर में एक भी मिस्टेक मत करिएगा, वो आपको एकदम एक्यूरेट और एकदम परफेक्ट ही डालना है। आप उसको वेरीफाई कर लीजिएगा कि आपके पास ओटीपी वगैरह आ रहा कि नहीं आ रहा है। तो आज का वीडियो यहीं तक, और हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरीके से कॉलेज रिव्यू रिगार्डिंग अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो पसंद आई तो लाइक करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।